प्रदानमंत्री के दो दिनों के अबुधावी और कतर की यात्रा काज दूसरा दिन है अपने दूसरे दिन के कारेकरमों में अप से थोड़ी देर में अबुधावी में प्रदानमंत्री मोदी खाड़ी देशों में सनातन के नव जागरण में शामिल होंगे अब उधावी के पहले हिंदू मंदिर का भारत के प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी उधगाटन करेंगे ये मंदिर अपनी भव्यता से दुनिया भर के लोगों को आकरशित कर रहा है ये मंदिर विश्व को एकता का संदेश देता है मंदिर के निर्मान और उधगाटन से जुड़े जो अनुष्ठान मंदिर में हो रहे हैं सबकी जानकारी आप तक लेकर आए हैं साथ ही हमारे साथ जुड़ेंगे अबुधाबी से हमारे संबादाता तो बने रहे हमारे साथ मैं हूं रितु वर्मा और मेरे साथ है मेरे सहीयोगी अशोक श्रवास्त जी हाँ तो आज बहुत खास दिन है जैसे रितु ने बताया कि आज अबुधाबी में एक जो मंदिर है उसका उद्गाटन हो रहा है और ये इंपॉर्टन इसलिए है क्योंकि खाड़ी देशों में ये पहला हिंदू मंदिर है जिसका आज उद्गाटन होने जा रहा है प्रधान मंदिर नरिन मोदी के हाथ हो और बहुत जो इंपॉर्टन दीन इसलिए भी है क्योंकि आज वसंत पंचमी का दिन है आज मास सरस्वती की पूजा होती है तो भारत के ग्यान की जो है आज पूरे दुनिया जो है पूजा कर रही है भारत के ग्यान का डंका पूरी दुनिया में बजरा है और ना सिर्फ भारत के ग्यान का बलकि भारत की संस्कृती भारत के संसकार भारत की परंपरा और भारत के आध्यात में भारत के धर्म का जो है धर्म की ध्वजा इस वक्त पूरी दुनिया में फैर रही है और उसी का ये संकेत है आज जो कारेकरम होगा हम आपको सीधा प्रसार नमाद से दिखाएंगे प्रदानमंत्री के आज भी कई क पहले कहा कि आज विश्य को एक ऐसी सरकारों की जरूरत है जो सच हों पारदर्शी हों करप्शन से दूर हों आज विश्य को ऐसी सरकारों की जरूरत है जो पर्यावरण से जुड़ी चुनौतियों को लेकर गंभीर हों इस सम्मेरल में 20 राष्ट पतियों समेट दुनिया भर के 250 से अधिक मंतियों ने शिर्कत की अपने दूसरे दिन के कारेकरमों में आपसे थोड़ी देर बाद जैसा कि आपको हमने बताया भरतिय समयनुसार शाम 6 बजे वसंथ पंचबी के शुब अवसर पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी खाड़ी देशों में सनातन के नव जागरन के प्रतीक बैप्स के मंदिर को घाटन समारों में शामिल होंगे तो आईए शुरुआत करेंगे आपको बताएंगे किस तरह से दूसरे दिन के कारेक्रमों में भी प्रधान मंत्री के कारेक्रमों में सबसे पहले क्यारा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व सरकार शिकर सम्मेलन में मुख्य वक्ता के रूप में शामिल हुए दुबई में आयोजित सम्मेलन में विश्व नेताओं ने हिस्सा लिया ये सम्मेलन सरकारी प्रक्रियाओं और नीतियों से जुड़े समबात का प्रमुख वैश्विक मंच है पी-म ने अपने संबोधन में कहा कि आज की परिस्तितियों में दुनिया को ऐसी सरकारों की जरूरत है जो समावेशी और पारदर्शी हो पी-म ने परयावरंट सहित विभिन्द चुनोतियों से निपटने के लिए गंभीरता को जरूरी बताया वर्ल गवर्मेंट समिट 2024 की थीम रही श्रेपिंग फ्यूचर गवर्मेंट्स दूबई में आयोजित शिखर सम्मिलन में भारत अतिथी देश के तौर पर शामिल हुआ प्रुधर मंति नरेंद्र मोदी ने कहा कि 21 सदी के सामने खाद्य सुरक्षा जल का संकट है तो आतंगवाद और जलवायू परिवर्तन जैसी चुनोतियां भी है उन्होंने कहा कि बीती सदी से चलिया रही इन सभी चुनोतियों ने व्यापक रूप ले लिया है ऐसे में सरकारों को अगर प्रासंगिक्ता बचाय रखनी है तो उन्हें पारदर्शी रष्टाचार मुक्त और समाविश्षी मॉडल रखना ही होगा आज विश्व को ऐसी सरकारों की जरूरत है जो स्मार्ट हो जो टेकनोलोजी को बड़े बडलाव का माध्यम बनाए आज विश्व को ऐसी सरकारों की जरूरत है जो ग्रीन हो जो परियावर्ण से जुड़ी चुनोतियों को लेकर गंबीर हो आज विश्व को आवश्रक्ता है ऐसी सरकारों की जो इज अफ लिविंग इज अफ जस्तिस इज अफ मोबिलिटी इज अफ इनोवेशन और इज अफ दूइंग बिजनेस को अपनी प्रात्विक्ता बना कर चले प्रुषान मंत्री ने स्पश्च तोर पर कहा कि दुनिया को साथ मिलकर काम करना ही होगा उन्होंने कहा कि भारत का मंत्र है वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर जी ट्वेंटी के अद्धक्षता के दौरान भारत ने इसे मजबूती दी प्रुषान मंत्री ने वेश्च्विक संस्थाओं में सुधार और ग्लोबल साथ के देशों के प्रतन इधित्व को सुरक्षित करने पर भी जोर दिया हमें मिलकर कोहिजिव, कोईपरेटिव और कोलोबरेटिव वर्ल्ड की वेल्यूज को प्रमोट करना होगा हमें डेवलपिंग वर्ल्ड के कंसंस और ग्लोबल डिसिजन मेकिंग में ग्लोबल साथ की भागी दारी को प्रमोट करना होगा हमें AI, Artificial Intelligence और Cryptocurrency, Cybercrime ऐसे पैदा हो रही चुनावतियों के लिए Global Protocol बनाने होंगे हमें अपनी National sovereignty को प्रात्मिक्ता देते हुए International Law की मरियादा भी रखनी होगी भवश्र में तकनीक वजन भागिदारी के प्रयासों को बढ़ावा देने और Minimum Government, Maximum Governance की राह पर चलने का आफ़ान किया तुधान मंत्री ने बताया कि कैसे भारत में बीते 10 साल के दोरा हर एक शित्र में ट्रांस्फोर्मेशन हुआ है और लोगों का विश्वास सरकार पर बढ़ा है कोविड के बाद दुनिया भर में सरकारों पर भरोसा कम हुआ है लेकिन भारत में हमने एक दम विप्रित अनुभव देखा बीते बर्षों में भारत सरकार पर देश के लोगों का भरोसा और मजबुत हुआ है लोगों को हमारी सरकार के इंटेंट और कमिटमेंट दोनों पर पूरा भरोसा है यह कैसे हुआ क्योंकि हमने गवनेंस में जन भावनाओं को प्राश्विक्ता दिये प्रधान मंत्री ने भारत के स्टार्ट अप, फिंटेक और डिजिटल सफलताओं का उदाहरन देकर दुनिया से इसे अपनाने की अपील की उन्होंने बताया कि कैसे योजनाओं के शत्प्रतिशत क्रियान नवयन से भारत में 25 करोड लोग बीते 10 साल के दौरान घरीबी रेखा से बाहर आये हैं जब सरकार लोगों के दरवाज़े तक पहुँच रही है तब रष्टाचार की गुंजाईश कम हुई है उन्होंने ये भी कहा कि बीते 23 साल से वे सरकार के प्रमुक के दौर पर गुजरा और अब केंद्र में काम कर रहे हैं लेकिन इस दौरान उनकी कोशिश है कि आम लोगों के जीवन में सरकार का दखल कम से कम हो दिव्यंदु मंदल और अरुन शर्मा के साथ बीरो रिपोर्ट डीडी निउस तो विश्य शेकर सम्मेरण में प्रधानमंति नरेंद्र मोदी ने एक तरफ पारदर्शिता की बात की करप्षन फ्री की बात करी साथ साथ उनने ये भी कहा कि आम लोगों की जिन्दगी में सरकार का हस्तक शेप कम से कम हो इसका वो प्रयास कर रहे हैं यानि मिनिमम जो है वो गवर्नमंट और मैक्सिमम गवर्नंस के जो प्रधानमंति कहते हैं उसकी उन्होंगों बाग प्रधाननुन्ति नरेंद्र मोदी ने सनीव तराभ अमीरात की अप्राश्क पति चीद्ज मुख मुधमा बिन राशिद मक्तूम की बैठक प्रधान मंतरी मोदी और UAE के उप्राश्वती शेक मुहम्मद बिन राशित अलमक्तूम ने जबल अली में भारत माट के आधार शिला रखी भारत माट भारतिये विवसायों के लिए एक हाइब्रिट मार्किट प्लेस है जबल अली बंदरगा के भोगोलिक महत्व और रसत की मदद से भारती उत्पादों की वैश्विक बाजार तक पहुच और आसान होगी और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने मेड़ागास करके राश्पती एंडरी रोजा एलीना से मुलाकात की दुबई में हुई स्वारता में दिपक्ष संबंदों को और मजबूत करने पर चर्चा हुई है दोने नेताओं ने दिपक्ष संबंदों में हुई प्रगती की समीक्षा की और इन संबंदों को आगे बढ़ाने के तरीकों पर भी विस्तार से चर्चा की है प्रधान منत्री नरेंद्र मोदी ने मैडागासकर की विकास्टियातरा में भारत के सहयोग की प्रतिबधता दोहराई युएई पहुँचे भारत की प्रधान मोंत्री नरेंद्र मोदी ये शाम को अभिधावू में भव्य हिंदू मंदर का उधगाटन करने वाले हैं ये मंदिर अबुधाबी में पहला हिंदू मंदिर है, मंदिर के उधगाटन से पहले प्रान प्रतिष्ठा समहरो आयोजित किया गया अब हाथ जोड़कर हम प्रासना करेंगे अधी रूढ़ा कराब जाए पार्शं को दर्ट प्रतिष्ठा मन्दिर और इस वक्त जो कारेकरम वहाँ पर हो रहे हैं और जो जिस बड़े कारेकरम के अमलगातार बात कर रहे हैं प्राण प्रतिष्ठा का हमने आपको दिश्चे भी दिखाया प्रधान मंतिर नरेंद मोदी आपसे कुछ देर बाद वहाँ पहुंचेंगे और इस भव्य मंदिर का उधगातन होगा कितना एहम है आज का दिन ये और क्या माइने है दरसल अबुधाबी में खाड़ी देशों में इस पहले हिंदू मंदिर का उधगातन के इस पर चर्चा करेंगे हमार सार डक्टर साहित चतुरवेदी जुड़ रहे हैं जो पूरु संयोजक है आई बी पीसी दुबई और एसोसियेट है कृष्णा टेंपल दुबई के बहुत बश्यूक्रिया डक्टर साहित चतुरवेदी आज का दिन बड़ा इंप्रॉक्टन है बहुत एहम है आज व समस्त चंता को हमारा प्रणाम जैस्टी किष्णा बसंत पंचिमी अपने आप में एक बहुत ही महतुपूर अवसर होता है मैं समझता हूं कि संयुक्त अरव अमीरात में संपूर जी सी सी में आज इस मंदिर का स्थाफन इसका अनावर है अपितु अनेकों संस्कृतियों का एक समामिलत है आज यहां जंता में जो उत्साहा है केवल सांस्कृते धार्मिक या अपने मिलन मिलन की बात नहीं है अपितु भारतियों होने का एक गौरफ आज समस्त भारतवासी यहां अनुवव कर रहे हैं यद्यभी भारत और UAE के संबंधों में देखा जाए तो मंद मंदरों की परिकल्पना कोई नई चीज नहीं है यहां पर सेफड़ों वर्ष पुराने कुछ ऐसे अविश्वेश आत्मक्त प्रतिक आत्मक्त इस्थान है जहां पर पूजा अर्चन आयोजन हिंदू रीती रिवाजों से और अन्य सांपरदाइक रिवाजों से यहां बड और दिप्यता यहां के लोग कई सवक्ट में भी नहीं सोच सकते हैं कि क्या वास्तव में इतना भव्य मंदित इतना दिप्य मंदित जिसमें पूजा ही नहीं अपितू हिंदू समाज में यो सोज़श संसकार होते हैं बालक के जन्म से पूर्व से लेकर और उसकी पूरी ज ज़नदियों की जहां पूजा होती है, गंगा और यमना की जहां आर्थी होती है, इस मंदर में गंगा जी और यमना जी की भावना से सरोबरों का आयोजन किया गया है, जहां आर्थियां की जाएंगी. यहां की अरव और भारत की संस्कृत्ति को ऐसा समामिरित पिया गया है कि एक और राजस्तान के पत्थर है वहां के शिला घंडों को अभिमंत्रित करके इस मंदर में लगाया गया है तो दूसरी और यहां के रेगिस्तान में जो बन्य पशू होते हैं जिसे खजूर के ब्रक्ष हैं, बगूल के ब्रक्ष हैं, करील के ब्रक्ष हैं, हीस की जालिया हैं उनको ही हमने इस मंदर में यहां पर उन ब्रक्षों को, उस वन्य ब्रक्षों को यहां सयोजन किया गया है उनको बगीचों में धारण किया गया है और उनकी पतियां और उनके पुष्प और फल भगवान की सिवा में समर्पित किये जाएए इसी प्रकार सरुवर, कुंज, ताला, विहराण, मोर, कभूतर, खोयल अने को प्रकार की पक्षियों के यहां चित्रात्मक्ताएं दी गई है सनातन धर्व में अने को कोटी कोटी प्रकार के देवताओं को गुरू परमपराओं को माना गया है और किसी भी एक संपरदाय को ना कहते हुए सभी 2400 अवतार भगवान के कोटानी कोटी रूप और गुरू परमपराओं यह सभी यहां पर इस मंदल में प्रस्टत की गए है जाहिए स्की बात है बहुत सारीज की खासियत है जिनका आप जिक्र कर रहे है हमार साथ इस बीच राजी उन एन जी सीनर रिसर्च फैल हो आईडिया से के वो भी जुड़ गए है राजी जी बहुत बहुत शुक्रिया आज का इस विशेश आउसर पर आज मुझे लगता है हर भारती एक गौरवान भी थोगा जिस तरह की चीज आज हम अपनी आँखों के सामने देख रहे है लेकिन एक बड़ा दिल्चस्प फैक्ट जो है मैं देख रहाता है इस मंदिर के बारे में वो ये कि इसकी भूमी जो है एक मुस्लिम शासक ने दिये और कल इसका प्रदान मंतरी जिक्र करे थे ही एक मुस्लिम शासक ने दि फाउंडेशन डिजाइनर जो हम एक बुद्धिस्ट बताए जा रहे है मुख्य वास्तुका रिसाई हैं और प्रोजेक्ट के प्रमुख जो है वो एक सिक्ख है मतलब क्या अद्भुद संयोग है क्या अद्भुद मतलब ये कह सकते हैं कि सरुधर्म संभाव की कैसे सबकी भावना है इसके पीशे जूटी है वो साफ दिखता है क्या कहेंगे सर आप इन निश्चिती जो आपने सारी बाते कहीं निश्चिती की रोचक है लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात जो है जो कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है तो मोदी ने इसे मुमकिन करके दिखाया जो सारी बाते आपने कहीं बुद्धिष्ट और तो हम मान भी सकते हैं कि चलिए हिंदू धर्म का ही एक साथ में चलते हैं उनका भी अपना एक डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री अप टॉलरेंस है तो हमारी तो संस्कृती में ही सहिशनुता लिखी हुई है तो हमने हमारी संस्कृती से तो कहीं भी भिन है नहीं और आज के दिन में जो आपने कहा कि मुश्लिम जिसे कहा जाता है बड़ा ही कटरपंथी दकिया नूशी जो कहने को कह ले लो लेकिन उस तरह के देश में वह देश आज के दिन में एक हिंदू मंदिर का हवी हिंदू मंदिर का कहे निर्बान के लिए जवीन दे रहा है प्रधान मंत्री को देश हारत के प्रधान मंत्री को वहां वहां एक बहुत बड़ी जो भारतीय समुदाय है करीब करीब 35 पर्दिशत जो उनाइटेड अरब एमिरेट्स का जो जन संक्या है उसका हिस्सा है और काफी शंपन है जो यह भी माना जा रहा है कि एक जो काफी कुछ जो पॉपुलेशन प्रोफाइल जो जन संक्या का जो अंदर का धांचा था काफी बदलावाया है और संपन होते वे भी वो भारत की तरफ किया देख ध्यान बटायब देखा और भारत के प्रधान मंत्री को बुला कर इसमें कई सारे इसमें मुद्धों को वो छूर है पुबक निती भी है संस्कृति भी है एक जीवन दर्शन भी है इसमें वुष्वराजनिती भी है और ङुष्वराश्टिये संबंध भी है और कई तरह के उभरने उभरते हुए जो उनाइटे अरब एमिरेट्स का एक सोच है जो एक नई सोच की तरब United Arab Emirates बढ़ रहा है वह भी है और भारत से जो पिछले कई वर्षों में एक नई संबंद और एक नई संबंदों की एक नई दिशा देने का जो प्रयास है उसमें एक बड़ा ही मजबूत और जिम्मेदार कदम इसे मैं मानता हूं और दे दिया भर में यह संदेश देगा कि देखिए दो संस्कृतियां कहें दो धर्म कहें विभिन धर्म आपने तो कई बात बोले लेकिन मुलत दो धर्मों का ही यह कितना अच्छा समागम हो सकता है और सबसे मैदार चीज है कि जब हम बात कर रहे हैं कि एशियन सदी है एशिया क धर्म हो हिंदू धर्म हो चीन का भी जो कुछ धर्म आप कहले और वह एशिया आपस में बिलकर कदम बढ़ाने के दिशा में किस तरह से तत्पर है किस तरह से कित संकल्प है यह मंदिर का निदमानी जी राजीव जी आपने दो बाते कहीं एक विश्व राजनीती की बात कि और आपने बदलते हुए UAE की भी बात की इनको देखते हुए हम देखते हैं इंडियन डाइस्पॉरा पूरे विश्व में है और जहां जहां है वहां-वहां मंदिर और इस तरह के मंदिर की ना भी बात करें तो मंदिरों का निर्मान हुआ है पूझा पाठ होता रहा है ल जिखाते हुए तो एक समय कहा जाता था कि पूरे दुनिया वर में जिहाद फैला रहा है वह देश यह सारे देश कितने इतरा परिवर्टत हुआ है इसका एक संदेश भी कहिए इसका एक इंडिकेटर कहिए इसका सुचकांग भी आप इसे कह सकते है और देखिए वह देश ज कैसा कदम उठा सकता है और सबसे महत्वपूर्ण बात है जो संस्कृति की जटिलताएं हैं जो दुखत बात है कि पाश्यात्य जगत नहीं समझ पाई वह पुन आज के दिन में जो इश्याई देश हैं चाहे हमारे पडोसी रास्ट हैं और हमारी जो सभ्यताएं हैं वह किस होता है कुल्चृरली थोड़ा बरॉट हमारे में विशम जी से करते हैं आसमानताय हो सकती हैं लेकिन एक साथ आगे बढ़ भी सकते हैं यहां बात भी जागर करती हैं और वह सबसे महत्तुन बात उजागर करती है कि भू संस्कृति से भूराजनिती और भूर जिसे कहते है जियो एकनॉमिक्स सब के तरफ हम कदम बढ़ा सकते हैं यह यह एक संकेत इस मंदिर का निर्मान से करता हूँ अभी अब देखें कि भारती है जो अभी हमारे साथ बैठे हुए है भारती है मूल के व्यक्ति चारों तरफ दुनिया में प्छाले हुए है अभी हमने एक कार्श एंपायर के बारे में कहा जाता था वह आज के बारे में इंडिया डास्वरा के बारे में कहा जा जा रहा है तूँ हमारे संस्कृती के प्रतिनिधी निश्ची थी है और वो संस्कृती का प्रतिनिदी किस तरह से दो राष्ट्रों को जोड़ सकता है तो यह संस्कृती दो राष्ट्रों को जोड़ा है दो राष्ट्रों को भी भाजित नहीं कर रहा है यह एक बहुत मूल मंत्र जिसे और एक बड़ा संदेश विश्व को दे रहा है कि देखिए धर्म के वाल बाटता ही नहीं है धर्म लोगों को जोड़ता भी है और किस तरह से जोड़ता है इसका ज्वलन्त उदाहरन ज्वलन्त जो इसका आप देख रहे है जीवन प्रमान हमारे सामने है परधान मंतरी हमारे जा रहे है जिन्हें की पूरी पास्चार्ट ज अब दोनों ही मेमान और हमारे साथ अबुधाबी से ही हमारे सयोगी अश्वनी मिश्रा भी जुड़ गए है अश्वनी सुभे से ही प्रान प्रतिष्ठा को लेकर अनुष्ठान भी जारी है जानना चाहेंगे क्या अपडेट है क्या-क्या कारेकरम सुभे से अभी तक कि इस हम्दीर में प्रत्रम अभिशेख करेंगे तरह बड़ी बात यह है कि अधिशेख मैं आप तो यहां कि लगारा दिखाता हूं कि इता जिसमें लगारा है वो इस वेड़ार कर्ण दूस्वनीजी ते क्यलिए यही मार्ग होगा जहां कि आएने लिए और बड़ी संशा सब्सक्राइब गयातना सकते 나lexро एक अध्यNS कि दूर्द कहीं पर पॉचे हौशे है और सबनार मंदिर है कि मन्दिय। सब्सक्राइब करता है उसकी कहीं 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 करता है यह मत्युक्त है कि भारत की सब्सक्राइब को ग्यहद नया आयाम देगा भारत की सहितावादी सब्सक्राइब करता है यहां विलोगी को देखे तो इस तरीके से नए तरीके से यहीं बदलाव की बयार में है बहरत का सांस्क्राइब करश का नया दोर चल रहा है वैसे ही यहीं नए बदलाव की दर में है साल 2019 में यहां आपर बाकाइबा सब्सक्राइब को पानूनी मानगता गेंगे इससे बहुत पहदे साल 2015 में इस पूरे मंदिर के लिए साथ 17 हेकर जमीन देगी देगा लेरे मोधी और शाही परिवार के लोगों ने सब्सक्राइब का उस्प्राइब के एपक्राइब कर दो नहीं होगा आपको यह मरुद्यान है दूर आप देख सकते हैं कि अगर कहीं एक्तम नेजन फेर पौदे भी नहीं है तो वहां पर ये कमल सरीखा ये मंदिर लोगों को चांते और सभावता है उदाहरें पस्कुत करेगा दुनिया के सामदिर जो आप जो आप कहे रहे तो ओला जिन लुटानचा एजिनियन डायसपोरा की बात कर रहे थे तो आज वहां के इनडियन डायसपोरा के लिए बहुत बड़ा दिन है कल्भी हम आपके साथ जोड़े थे कैसे अहलन मोधी में कारेकरम में करीब 50-60,000 भारतीय डायसपोरा के लोग आयeten कैसे बारत-अमातर कि जय वंदे मातरम और किस तरह के वहाँ पर जो शुक खरोश था आज इंडियन डायस्पोरा के लोग वहाँ पर कितनी बड़ी तादात में पहुंचे हैं और ये भी जानना चाहेंगे शुनी कि यूएई की तरफ से वहाँ पर जो रूलर्स हैं उनकी तरफ से वहाँ पर कौ कौन इस एहम कारेकर में शिर्कत कर रहे हैं क्योंकि ये सिर्फ एक मंदल नहीं है बलकि भारत और यूएई की दोस्ती का जो है एक बहुत बड़ा प्रतीक बन गया है बहुत बड़ा प्रतीक और पूरी दुनिया के सामने मिसाल है तल जैसा कि आपने जिक्र किया है अनल मोदी में और जब भारत की दोस्ती जिन्दाबाद का नारा बुलंद हुआ तो उसकी घूँच पूरी दुनिया ने सुनी और वो घूँच पूरी दुनिया सुनती रहे कि बड़े लंबे समय तक यहां पर भारत मुशियों के अगर बात करें तो बड़ी संक्या में भारत मुश्य और खांज करें किस तरीके से यहां पर प्रभावित हो रहा है अशुप यहां पर दिखाना चाहूंगा यह तो आप देख रहे हैं यह जहना सरीथा है जल का यहां पर प्लावल हो रहा है जल इहां पर प्रभावित हो रहा है और यहां पर देखें अलगे लग वेशबूशा में बच्चे भगवाऑ शरी किस्रख की तरह खड़े होकर तृनगंपली के स्वागत पर चड़े हैं अज़ों अभी भावत है वही पारवपरी प्रवाइब नदी के तरुपन नहीं दिलुक नदी के तगारपल है लेकिन जो सरस्वती हमाले में अभी विद्दमाल है वहां से जल को लाग है और गंगा यम्गा की जल को लाकर उसको यहां पर अभिशंचित किया हुआ जल यहां पर प्रवाहिश हो रहा है तो पूरे इस कहीं जैते हो कि तरीके से सजाया गया है और वीव में बिख Stefan Biyaепar Tareem सब्सक्राइब और अलग अलग भाशाओं में यहां पर सब चीजे लिखी गए और यह परिसे के वन हिंदु मंदिर के निर्मार में पार्सी रहे हैं और उसके लावाद चीफ आर्किटेक्ट जो है बहुत सिथ डिरेक्टर जो है जैन और साथी साथ सभी धर्मों का इसमें है कि सम्मिलन है वैसे हम आप को दिखाएंगे कि यहां पर जो सजावट की गई है जो चार टेर जो है यह यह करूप के वाले पर च्राब दिखाइए रहें तो यह देखने कि कहीं ने कहीं आरत का वंभारती सवीकारिता भारत थे अग्ध़र जो है परूर्व के वैश्विक स करता है और यह देखें आप जो यहां पर इस वरुज्यान दिया लगए लगए लगश लगाए गए इनने से जो च्छे पेड़ है यह नौर्वे नौर्डिक कंट्री ज्वारा गिफ्ट दिये गए हैं युवस्वाविया और अल्डेश्व द्वारा यहां पर इनको गुफ् भारत के विकास की पताका को भारत के सांस्कृतिक उठ्वार की पताका को भारत के सांस्कृतिक दिद्विजे और की प्रयाश्व की पताका को यह नहीं प्रवाहित करना अशो अशो नहीं मैं आप लोटूँगा आपके पस हम लगतार दिश्य भी देख रहे हैं हम बात भी कर रहे हैं वहाँ पर भारत वंचिया आपने एक नए दौर की शुरुआत का तो मैं इसलिए डॉक्टर साहिते चत्रुएदी के पास एक बार फिर लोटना चाहूंगा क्योंकि डॉक्टर साहिते को आज आप कैसे देखते हैं महसूस करते हैं और यह जो परिवर्तन आया इसके पीछे कैसे एफर्ट्स हुए या धीरे-धीरे किन किन कारणों से आज हम इस बदलाओ के नए दोर पे खड़ें अशोगी मैं समझता हूँ आपने एक ही प्रश्ट में अन्यकों आया में इस्ताफित कर दिये जी और जो हमारा संबाद चल रहा है एक और हम सांस्क्रितिक और सामाजित बातों को कर रहे हैं दूसरी और एक राजने के उत्थां की बात कर रहे हैं जहांके पूरे बिश्व से जड़ने पूरे बिश्व को एक परिवार की तरह को मैं मिलाने मिलते हुए को तुम की तरह एकिकरत होकर के हम भारत एक अपना संबन्द स्थाफित कर रहा है पिशे इस्ता आपके प्रश्टों पर ही आता हूँ कि आज लगवक 40% आवादी यूएई में भारती आवाद प्रदिश्थानों को देखें तो लगवक 5,000,000 ग्यावसायक प्रदिश्थान भारतिय उत्यमियों द्वारा या तो प्रवंधन किये जाते हैं या उन किये जाते हैं विदत कुछ 5 वर्शों में या कहूं कि जस्त कोविट से या 2015 में जब नरेदर बोधी की यहां एक पहर प्रताम मंत्री इस देश में आया था तो उसे लेकर आज तक प्रती क्वार्टर एवरी क्वार्टर कुछ नो कुछ ऐसे डेवलप्मेंट्स हो रहे हैं जिसमें प्रतम तब चाटर्ड एकाउंटेंस ऑप इंडिया इनके चैप्टर को एक नया आया मिला उनको नया प्रोच साहन मिला यहां पर 2017 में पहरी बार टैक्सेशन शुरू हुआ जो के वी एटी वेल्यू एजे टैक्स प्रावर्म होगा 2017 में उसकी प्रप्रेशन हुई एक जन्वरी 2018 से उसकी शुरूआत हुई जो के इनिशेली है समझा गया कि टैक्सेशन इस कंच्री में आएगा तो यहां की सरकारों ने यहां प्रोटसान किया कि वह सभी को इस बारे में समझाए हमने यहां वेट पीरिक्स लगाए और एक और उसने डवल टैक्सेशन रिलीव का फाइदा दिया जो एकाउंटिंग अनॉर्गनाइज कर किसी हद पर मानी जाती कि वह और्गनाइज हुई त में भारत का बहुत बड़ा यहां उसी दौर में 2020 एक्सपो का एक नियोजन हुआ अपर हार यह कारण जो कोविट के आए उससे एक्सपो 20 उस नियोजन समय पर नहीं हो सका लेकिन 2021 अक्टूबर का यह अपरारों में किया गया मुझे आज भी याद हैं भारतिय दूतावास में बहते हुए थे फरवरी 2021 की बात थी पूरी दुनिया में लॉकडाउन था खास करके एंडिया यूए में केवल बंदे भारत मिशन की फ्लाइट्स कारवो फ्लाइट्स की चल रही थी और यहां की गवर्मेंट ने यहां अंद्रदेश दिया कि हमें एक्सपो 20 1 तुरंत स्विक्रत किये और हमने विशाल इंडियन पविलियन से यहां पर उपस्थिती अपनी दर्जी कराई जहां पर 200 देशों ने भारत को देखा महसूस किया और विशेश ताया रही कि केवल केंद्र सरकार या अलग-अलग कांसिली नहीं भारत के अनेक प्रांतों ने यहां पर आकरके अपने उत्यम, अपनी संस्कृति, अपने रोजगार के अवसर और इंवेस्टमेंट के मात्यम के प्रदर्शन के उससे निश्यत ही भारत में हजारों करोड का निवेश का जो मेमूरेंडम यहां पर साइन हो नहीं है मेरा IVPC, Indian Business and Professional Council का में रहा हूँ और इसी दौर में मेरा कारिकाद रहा है, अभी भी निवर्तमान हूँ हमारे अगले एलेक्शन्स कमिंग मंत में होने वाले हैं विशेस्ता में यह कहना चाहरा हूँ कि यह परिवर्तन की आपने एक आधी चली है, 2015 के बाद में 2017 और 2018 में जब यहां पहली बार टेक्सेशन हुआ तो वईधानिक्ता में भारत का प्रद्दित हुआ, जब यहां IT का इंप्रूब्मेंट है तो यहां पर भारत सरकार ने IIT जैसे इस्टिटूशन का नियोजिन यहां कर जाला, यहां पर यूनिवस्टी की ब्रांचेश पुली गई, परस पर माननेताओं को यहां की एजूकेशन को भारत में, भारत की एजूकेशन को यहां पर जो ब्यवधान के उनका नराकरन किया गया, एक्सपो 2020 तो एक इतिहा देखी गई, अश्वनी हमारे साथ बने हुए है, अश्वनी 20 मिनट के बाद यहां कारेकरम की शुरूबात हो जाएगी, हम आप से जानना चाहेंगे, आप अयोध्या में भी मौजूद थे, राम मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा को नज़्दीकी से देखा और हमने देखा क आप आज एक और बड़े इतिहास का हिस्सा होने जा रहे हैं, अश्वनी, हम जानना चाहेंगे कि विदेशी मीडिया वहां पर भी मौजूद है, तो किस नजर से विदेशी मीडिया इसको देख रहा है? अगर देखें तो आज बाटी संस्थितिक वैबहों को देखा, तो आज बाटी संस्थितिक का शांशनाद देखेंगी, बहुत अरब भारती संस्थितिक वहां पर है, आप लोग कैसे स्वाड़क यजए दिखा है, और कैसे आप लुच्छा है हुए है, एक बार बर्शकों जरूर दिखाएं कि कैसे आप स्वागत करेंगे आप देखें कल अगर सिंधनाद हुआ ता जाएब इस्टेडियम रेट नहीं कर आए हुए है आप से कहेंगे चैसे किस तरीके भारती परंपराओं के तहट आप लहां नंत्री जी का स्वागत करेंगे जब आएंगे तो फ़्वाइब प्रावी से उपका एक रूप है वह मैं मिलिस्टर आने का जाए मंचे नाथ करेंगा जाए है तो यहां पर आप नहीं पर पहुंटे हुए है और सब्सक्राइब बात है किस तरीके से हम अपर आज पूरी बुनिया देखेगी कि हम इस तरीके से साइंस्कितिक जिगनिते के लिए एक नई शुरुआत कर पके हैं सब्सक्राइब भारतियों ने कभी भाग नहीं जीते हैं नहीं हमारी परंपरा रही है हमारे जाए बाल्भीती हूँ चाहे वो बुद्ध हो लुक्राइब भारतियोंरे सास्वत मुल्य हो वो सीमत उसे पड़े जाकर से लोगों के हिदें जीते हैं तो आज इस हिवेस्थल में अगर देखें तो बध्यपूर्ब के पश्चीमेशिया की हिवेस्थल में अगर कहें, जातना कि इस तो समझ करके कॉम्हांस तन आकरना कि कॉंछ कि कामिख परदा इसा पिंदन कुष्य सफिक तो पारक मैंक winners मेंन तुक सिर्भेत मेंन से याप मुर्फन और इतु कह जाराता है कि लिए एप परिवाज- कि आपने अस्षियों का भी दान करें हमारे तरफ पर उर पर्चित हो रहे हैं और बहुत निक्षित और से चुरू हो वागार कि जब भारत के पुर्ण जागराल की जिए नहीं आपका शुरू हुई है तशक्षित नहीं नश्य जिद्रमोदी के द्वारा और अपसे थोड़ सब्सक्राइब करते हैं तो आज का दिन कोई कुछ नाम में दिशिष्ट है कि यह दो घर्मों के संगम का दिन कुछ नाम में। भूटरों के लिए यह कहते हैं यह दो घर्मों के संगम के लिए वह दोट कि आप्यां पूरी दिन्या के लिए एक शाउन की पोल साहस्कित उके वी शां तरक दोडियों है कंड़े से कंड़ा मिलाकर उसी तर्वे के लिए तरफ पर है और दो शुक्र दिया लिया संदेश है किल अगर वर्ष्विक वूतवी के तरीके से रिया वाक्साइस्थी को भार्भूस और अध्यातिक नारतिक दुम्हें अब दूर करेंगे और वही हमारी में भावगा है जो कौन-कौन प्रमुख लोग जो हैं खासकर के UAE की तरफ से कौन-कौन जो वहां की सरकार है, वहां के जो किंग है, रूलर है, उनके कौन-कौन प्रतिनीधी जो है इस कारेक्रम में शामिल होने जा रहे हैं, इसके बारे में कुछ डीटेल जो अब तक बताया गया? अधिकारी कृट से पस पाना ही मिस्किन है, लेकिन विश्चिक को क्या आप मालके चले की तरफ दान में के ताथ यहां के जो सहिशुता में की है, कॉंगर्स मिनिस्टर है, रास्पती, जाइद अलायान, जाइद अलायान के रखाई है, जो मौदीथ है, आहलं लोगी कारेक्र कि अधिके चले की तरफी है, जे अधिक से लुट से लुट वी घजप देशनी है, जिस वहुत अधिक स्वामि, और माहराज जबाए थे तो हॉआयद के पर देशनी है, जो ऑदिशनी है जिसके अर्बी सान्वी पे लोगों के अप्तिश्यों के स्वाम पर चिया जाता है, उस पर किया जाता है वायशा शरीप नितावाकों के लिए पेच्छा है उब आप आते की अगर इस पर इस इस डेवलोप्मेंट को कैसे ले रहे हैं और अगर स्थानिय मीडिया की मैं बात करूँ कि वहाँ का लोकल मीडिया जो है वो कैसे रिस्पॉंड कर रहा है इन खबरों पर अभी राजीव जी ने कुछ और मीडिया की बात करी जिनके पेटों में जिनके पेटों में बड़ा दर्द भी होता है ऐसी घटनाओ पर लेकिन वहाँ जो लोकल मीडिया वो कैसे रिस्पॉंड कर रहा है इसको तानियर लोग क्या कह रहें मीडिया चिपड़ी गर्दा मेरे दियर बड़ा कटन हो जाएगा लेकिन जो हम मीडिया यहां की देख रहे हैं क्योंकि यहां पर गेनरली इंगर्श मीडिया कोई हम दो परोग पाते हैं उसमें बड़ी उन्मुक्तता से और बड़ा स्वादत्पूर्ण उनका जवहार यहां पर देखने में आया है और क्योंना हो क्योंकि जब जैसे आपने शुरुआत में कहा था कि मोदी जी ने भी उस पर इशारा किया था कि जब मंदिर के लिए जमीन मांगी गए तो यह कह दिया गया कि इस थान पर आप जितना चाहें उतनी जमीन रख लें इसके पीछे कहीं पर पेक्ष्वी रहे हैं उसमें सभी में यहां की सरकार का सह्यो और उसमें प्रिजेंस रही है जो टॉलरेंस मिनिष्ट्री है यहां की भारतियों को एक बड़ा सम्मान यहां दिया गया है सेंपड़ों हजारों वर्षों से और आज जब यहां मंदिर का निर्मान दो रहा है तो भारतियों में केवल धार्मे प्रसंदता ही नहीं है अपितु उन्हें यहां लग रहा है कि आज उनके जो सामाजेक धार्मे कायर किये जाते हैं उनके लिए एक स्थान मिला है क्योंकि यहां कोई विवाह करना चाहे तो उन लीती रिवाजों से उन परंपराओं से और एक एवी लेविल बजट में किया जाना बड़ा कटन रहा है उसी प्रकार से यही कोई मुझन संसकार करना चाहे तो वो इस्थान कोई किसी प्रकार की यही श्रीमंत संसकार करने चाहे तो उनके लिए इसे रखा गया है दूसरा यह राजनेतिक, सामाजेक, ब्यावसायक और हार्थिक चारों पुरुशार्थों वो सिद्ध करने वाला एक इनिशेटिव है आर्थिक मैं इसलिए कहता हूँ कि गल्फ कंट्रीज का जो रेमिटेंस हैं इंडिया की एकॉनोमी में गल्फ कंट्रीज के रेमिटेंस का होता है और UAE जो के विगत वर्षों में एक बड़ी ही प्रगती से विकास की और प्रगतिवान हो रही है वहां से लगवग असी प्रतिशत जनसंख्या बिश्व की केवल भारत की नहीं कह रहा हूं विश्व की असी प्रतिशत कंज्यूमर बेस को केवल चार भेंटे की फ्लाइट से तबर किया जा सकता है इसलिए पूरा विश्व यहां पर ब्यावसायक प्रतिश्वानों को अपने इनीशिटिप्स को लेना चाह रहा है पड़ी तीज़ी से यहां पर नई रेजिस्ट्रेशन हो रहे है पूस्ट को विश्व युज प्रकार से यहां के लीगल लिबरलाइजिशन किया गया अभी अभी बोशफिक किया गया है कि तीन हजार फ्रसीजर्स को यहां की गवर्मेंट ने इरादा किया है कि हिडिट इसी तरह ऐसे भारत में जो मैं पिछले पूरु वक्त भी अपने में कहना चाह रहा था कि एक्सपो 2020, February 2022 में मोदी जी किसी काराण वस नहीं आ सके थे लेकिन हमारे जो है तदकाली उद्योग मंतरी प्यूज गोयर जी यहां पता रहे और उनके उपस्तिती में कॉम्प्रियेंसे एकॉनमे पार्क्टर्शिप एग्रिमेंट किया गया है जो लगवा 90 प्रतिशक एक्सपोर्ट्स जो इंडिया से आते हैं जहां पर उनको दूटी फ्री कर देता है जो दिजिटल एकॉनमे ने लेकिन डॉक्टर साहित एक मिनट रुकिएगा एक मिनट आप रुकिएगा मैं इस पर लोटूँगा क्योंकि आप जो बात करें महें महत्पूर्ण बिंदू है आर्थिक जो गतिविदिया उसकी तरफ आप इशारा करें लेकिन क्योंकि हम बार किये जैसा देश देख रहे हैं जहांपर एक बहुत पुराने चर्च को जो है किस तरह से सारजनिक रूप से दोस्त कर दिया गया एक बड़ा पुराने चर्च को वो भी एक इसलाम की धारा एक दुनिया में वो है लेकिन एक एक इसलाम की धारा हम यहां से यूएई से करेंगे देखेंगे तो सबसे मज़धार इसमें जो बात है कि तुर्किये जिसे कहते हम एक समय बड़ा ही सहिस्टनुता का देश बड़ा ही इसे टॉलरेंट और इसे कह सकते हैं कि सेकुलर कंट्री के रूपे जाना जाता था वहां पर विभिन कारणों से एक सहिस्टनुता क कहिए या कट्रपंथ वहां पर बढ़ावा दिया जा रहा है देखिए कहीं भी जो बार-बार हम बात करें इसलाम में कोई समस्या नहीं है इसलाम के जो बने हुए मठाधीस लोग वो लोग इस तरह की बातें खड़ा कर इस तरह के जन्जट खड़ा कर रहे हैं और जो खु देने वारी बात है और जहां तक अभी उनाइटिट अरब इमिरेट्स की बात है वहां पर देखिए उसने सावित किया है कि इसलाम आप बहुत ही इसलाम के अनुयाई होकर भी किस तरह से सहिश्णू हो सकते हैं और जब अभी बात हो रही थी जब हमारा मंदिर का जब किया जा रहा था सिला नियास उससे में वहां के मंत्री मवजूद थो जो क्लाइमिट चेल इन्वाइमेंट के मंत्री माने जाते हैं वह वहां पर उपस्तित थे तो देखिए वहां के मंत्री भी वहां पर उपस्तित है इन सारी घटनाओं को देखने के लिए और इस तरह से हम प राजीव जी इसलाम की दो धाराओं के तौर पर इसे देखें या यूँ भी देखना चाहिए इसे कि बदलती वैश्विक जरूरतों आपसी निर्भरताओं और जिस तरह से वैश्व 21 सदी में प्रवेश कर रहा है यूएई अकांग्शाओं का एक एक देश है खाड़ी देशों में उसकी अकांग्शाओं हैं जिनें पूरा करने के लिए अकेले अब चीजें नहीं हो सकती हैं ये तै करना होगा कि आपसी एक तरह से एक दूसरे का सयोग करके एक दूसरे का सम्मान करके आपको चलना होगा क्योंकि हम जानते हैं 35 लाग से ज्यादा भारतिये UAE में मौजूद हैं और अर्थवेवस्था में उनकी एक बड़ा हिस्सा एक बड़ी भागिदारी भारतियों की है निश्ची देखे यही नहीं जो भारत अपनी एक पहचान बना रहा है वो अपनी संस्कृतिक पहचान को किसी भी धर्म से टकराव की तरह नहीं देख रहा है वह इसका भी परिचय है कि देखिए हम वहाँ पर एक सबसे जिसे कहा जाता था कटरपंति इसलामिक देश में वहाँ के सासक के साथ मिलकर एक मंदिर इतना भवे मंदिर जो कि संस्कृतिक गतिवीदियों का किंदर रहेगा और भारत यह भी दिखाएगा आने वाले सवे में और वहाँ के लोग दिखाएंगे कि मंदिर जो होता है मंदिर किस तरह से एक सामुदाइक गतिविधियों का विक्यंदर रहता है और वहां से आप पूरे वहां के लोगों के बारे के जन कल्यान जबी शुरुवात में ही आपने बात की थी मानो कल्यान जन कल्यान विश्व कल्यान सब की एक सोच वहां पर परिचय होगा वहां पर भारतिय संस्कृति का परिचे तो होगा ही होगा, भारतिय दर्शन का भी परिचे होगा, भारतिय सोच का परिचे होगा, और इस पूरे भू छेत्र में, आज नहीं देखे, आज तो मंद्री के चलते हैं, हम पुरह स्थापित अपने आपको कर रहे हैं, अपनी संस्कृतिक प पुछला गया था लेकिन उस समय जो गारा राहुत संस्कृतियान की पुस्तकों को पढ़ेंगे मद एशिया का उनका पुस्तक पढ़ेंगे या उनका वोलगा से गंगा तक की पुस्तक पढ़ेंगे तो इस पूरे भूखंड में इस पूरे भूखंड में किस तरह से एक भार सब्विता के तमाम वो चिन्द मौजूद है इस पूरे इलाके में आप सही कह रहे हैं आपसे आगे भी चर्चा जारी रहेगी राजीव जी हम अपने साथी समधाता के पास अबुदावी चलेंगे क्योंकि अपसे और थोड़ी देर के बाद उनको शायर वो स्थान खाली करन यहां से आज के बाद पूरे विश्व को एक बड़ा संदेश जाएगा उसी संदेश में आप क्या और जोड सकते हैं किस तरह से आपने अनुभव किया पिछले 48 घंटे से या उससे भी ज्यादा समय से आप मौजूद हैं अबुदावी में लोगों से बात कर रहे हैं कितन अब तो बहुत राश्व कि शर्टी का बहुत उनको अपने मिक्ष्व में बढ़ते हिए संवाल का बोड़ अपने सफ़क्त प्रवेश का बोड़ कल अहालत नोदी के बाद लोग अहलावित हैं लोग नहीं उज्जा से तरह बोड़ हैं नहीं उज्जा उनको जहां यहां अगर बाई कर रहें को देखें मंदिर का स्वरूप है लेकिन इक बाद कर भारत बहुत भारत भारत भनवान जाकर नेखना पंधर ने अबढ़़ सबास्ता उनको जहां के आरप शन्तियों के प्रतीव हैं उनको भीकर रगधरल करता गया बहाए है। फुलेकित करते हैं कि इसकी अलावा मेस्वर्वाता मैय अप्रिकन सभेता इन से संबंदिरapter 14 संब से दरों दारों D Mev!!! Man usually poem 19 मंदिर आरत ले ट्री देरा है कि इसर Здоров uw प्रोकु रहे है बंसवाद थो सबस्त कर दो है कि मैं है तो क्युक्त रिख्यों के लिए इसको ले कि कहा जाए कि इस पहले अष्व कुछ रहे हैं कि सब्सक्राइब कर दो दुनिया यह देखेगी कि अनातन धर्ब के जो शाफ़त मुंग है जया करुणा सब्सक्राइब महिंसा अस्ते अपरिग्रा इन सब चीजियों को समय के हुए जबादी चलता है तो एक नजरिया ग्रापट बनता है नजरिया अगर तन हो जाता है जरिया शमन जल्केवर के जर्फ मलाई करने हैं तो गृवर शुट्सकूर बने हैं और चांफल क्राइब कर पयाथ ऑगर एक विस्त्यव द्सक्राइब करेदार्शों को करने का रहा है तरह करना और नहीं करता है तो कर दो हो उसके कहले मुखालिफत का हो तनियाद यहां परिद्रिज करेंगे कि किस तरीचे से बहतर जिस्टेबर्मार के लिए, मालों कनलार के लिए, लोवध के लिए, अपनी सक्कियों को फमेक्थों करते हैं। बहतर हैं। मुएनिय अट्टम की ड्रेस पहन कराया कोई गुजराश से राजस्तान से सब अपनी ट्रेडिशनल ड्रेस पहन कराय थे तो जाहिट सी बात है महाँ पे इंडियन डाइस्पोरा में हर भारत के हिस्से से हर राज्ये से लोग हैं यह मंदृ में भी हम देख रहे हैं कि जो हमको अब तक दिश्ट सेंगए हैं उसमें हम जो है शिवजी की मूर्ती देख रहे हैं हम इसके अलावा भगhr़ता जगनात क्यां ना दीख रहे हैं जी अशो किया और यही समझना करें दिश्ट और अगर भगवान सिर्गान से तर्वार है राम देटा हनुआ ही है तो भगवान शीटा वहाँ पर फरिवार है कार्टे फार्वशी जी और अपिसात गलेश जी वहाँ पर मौदी है पद्माउती और मुहराज साथा साथ मौदी खर्वान शीटा आप दूआ है एक टमीडेश पार अब पर आपके साथ साथ जीटाशत BASTA आप आए ते लिग ने फारीे है वहाँ पही पहीम को देख भावी हो रहा है यह जोने प्रनसीज़ के बात कर रहा हूं इस भार मैं लोगों के बिखाँगा च तरीके से आधके अ तो यह केवल शंखना भी नहीं होगा कर दो हमेश तु खानकी होरे हैं तु जरूर जब भावबर। ज़नों के अधिया तो पूरी दुनिया जानेगी कि कैसे दोलो पंस्तिया दोलो देश मिलकर कमें कि अमादूशी विविकास की नई धारा दिख रहे हैं ज़न्किया बजने की इस खितिया पर बहने यहां पर कहीं नहीं होती थी लेकिन आज इस मर्भूमिन में मुझ्जान में घंतिया बज़ेंगी अगवान की आर्पी होगी अखंड दीप होगा और अखंड दीप प्रज्वलित के सासा बोले देशों कि अखंड देश्टी भी पूरी दुनिया देशेगी है तो लाइसी बात है वहाँ पर शंक नाध है वहाँ पर गंतियां बज़ेंगी दीप प्रज्वलित होगा अद्बुत नजारा होगा हम लोटेंगा एशों नहीं आपके पास एक बार फिर जो है हमारे साथ जो दो मेहमान जुड़े होएं तो डॉक्टर साहीत चतरवेदी एक बार फिर आपके पास लोटते हैं आप कहा रहे थे कि ये जो बदला हुआ है उसमें भारत आर्थिक रूप से जो संपन हुआ और जो आर्थिक जो बदलाव आये हैं जो दुनिया समझ रही है कि आपको आर्थिक रूप से जादा समनवय करना पड़ेगा आपको नजदीक आना आप अलग-अलग टापू की तरह से नहीं ग्रोख कर सकते, विश्व पूरा एक है आप, जब मिलेंगे तो एक होंगे, भारत की राजनीतिक जो बदलाओ भारत में हुआ, राजनीतिक स्थाइट तो जो भारत में आया, और भारत में जो आर्थिक स्थाइट तो आया, क्या य जाते हैं, आर्थिक राजनीतिक स्थिर्ता के साथ ही, हम आपसे ये भी साहित जी जानना चाहेंगी, क्या भारत ने भी अपनी विदेशनीति में भी कुछ बड़े बदलाव किये हैं, क्या भावी चुनोतियों को देखते हुए कुछ नए समाधानों के साथ, कई देशों क साथ उन्होंने रिष्टों को बहतर भी किया और नए विकल्प भी सुझाए। पूरे विष्व में यहां से एक एक एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन माना जाता है। अभी वहां पर मेटिकल्प टुरिजम, एड्यूकेशन और केवन किरें ही नहीं, बलकि उद्ध्योग और ब्यापार दोनों पर ही बहुत विकास की चल्चाएं और प्रयास किये जा और अभरत में यह एक यह इक राजल्च नहीं तेक अई स्थर्ताएं थीं यह एक विशलन्दाएं थीं उनमें जो एक विश्वास विश्व इस तरक से बढ़कर के आया है। और जो भारत सरकार ने और यूई ही सरकार दोनों ने की परस पर दो दो कदम बढ़ाएएं और बादोनों कदम संधियों के रूप में बिटसित हुए हैं और इस दौर में अनेकों एग्रिमेंट्स, MOUs इसमें साइन हुए किये गए हैं जिसका एक ही क्रत रूप यह भी हम देखें तो वो SIPA, Comprehensive Economic Great Partnership Act है जिसमें कि पार्टनर्शिप नाम दिया गया है, कोई Memorandum of Understanding नहीं कही गयी है पार्टनर्शिप एक्रिमेंट है जो कि बिकास की धारा में साजेदा दिये चाहे वो UAE की तरफ से Export of Goods या Services हो या दूसरी ओर से केबल भारत में ही नहीं अब पर तो बिश्व इस्तरवत क्योंकि UAE एक Central Point है यहां से जोड़े हुए जितने भी कारोबार हैं उन सभी पर इसका एक ब्यापक एक असर पड़ेगा और दौनों ही दिशों में एक आर्थिक बेकास की धारा यहां जोड़ती है और भी इसके Capital Markets से रिलिटेट कुछ Points हैं जिसमें के इंट्रेस्ट्री विंडो की बातचीतियां चालू की गई हैं कि इंडिया में किस प्रकार से जो इस्लामिक फेनांस जो इन कंट्रीज में किया जाता है क्या उसका कुछ Alternative Function क्या इंडिया में भी शुरूआत की जा सकती है कुछ Fund क्रीट किये गए हैं कुछ Products क्रीट किये गए हैं और Investment Banking में काफी Flexibilities लाई गई हैं साहिती जी तेल आधारत अर्थ व्यवस्ता UAE की रही है और हम देखते हैं कि उर्जा को लेकर और तेल के उत्पादन को लेकर कई ऐसे विकल पार्थ की तारीक में विशु के सामने है क्या ऐसे में UAE के लिए भारत एक मुफीद मतलब एक suitable friend के तोर पर सामने आया जसने तेल से इतर कई ऐसे एक शेत्रों में विकास के साथी साथ साज़ेदारी सहभागिता को भी आगे बढ़ाया UAE के साथ मैं इसके उत्तर में के बाद एक sentence कहूँगा कि भारत के बाद साज़ेदार के रूप में नहीं बलके एक निकट संबन्दी के रूप में आया है जो के जहां पर कि सबसे ज़्यादा consumption है और UAE से जो fine जो refined जिस प्रकार का जो oil supply किया जाता है बारती उद्योगों ने भी यहां पर निवेश किया है और उनमें भी एक नई development आये है और oil based economy तो यहां की ही है लेकिन भारत को दिहान में रखते हुए जो भारत मार्ट का आज जो उधातन हुआ है उस पर हमें बिशेश तोर पर चर्चा कर दी थे क्योंकि यह एक बड़ा सो एक दूरगामी बिचार था यहां कुछ वर्षपूर में जो पुरानी सरकार है थी यूए टीवी उन्होंने चाइना से ट्रेवलपेंट करते हुए एक ड्रेगन मार्ट नाम से एक यहां पर बिशाल एक ऐसा मॉल यहां इस्थाकित किया यहां प अरब और भारत में उत्पादों को के बहुत बड़ी समानता है यहां के लोग आयूएज पर को बहुत माननेता प्रदान करते हैं घरों में हप्स का प्रयोंकिया जाता है लॉंग अजवाइन जावित्री जावित्री जो हमारे यहां का मसाला है वह बिरियानी बनाने में नीवू की अलग-अलग बैराइटियां होती हैं जैसे कि आसाम इत्यानिक में एक हत्कोरा नाम का नीवू होता है वह हत्कोरा नीवू जब बिर्यानी में डाला जाता है तो उसका टेस्ट बिल्कुल यूलिक हो जाता है जो कि यहां के आरब बहुत पसंद करों इसी प्रकार से जो मीखी नजीयों में पल्लवेत होने वाली सरोवरों में पल्लवेत होने वाली मचली आएं उनका स्वाद सी फूच से बिल्कुल भिन होता है तो यद्यपी या एक वेई नॉन्वेज वाली बात ही नहीं है अपिस्थी उस्पादों की बात करें तो जो अरटिफेक्ट्स होते जो के अनेकों शाथाओं से निर्मित फरणी चरोते जो इत्र है अगर नाम का जो ब्रक्ष होता हैं जिसे हम भारत में अगर्वत्की के नाम तो सब कोई जानते हैं लेकिन अगर वास्तम में अगर ब्रक्ष से निर्मित पणार्थ जो है उनको यहां पर दिन चर्या में प्रयोग किया जाता है केवल कूझा आर्चर में नहीं केवल इवादत में नहीं अपेटु दिन चर्या में उनकी life style का वहां है तो अगर जिसे यह अरत के लाम से जाना जाता है तो ऐसे हजारों हजारों प्रॉजह में पहुँचा सकता है चाहे वह कुष्प हों या वहाफ भल हों या आूशजिया हों या हमारे बने बहुत बड़ा माध्यम सावित होगा और मैं आज भूरिशाय विलंदन करना चाहूंगा समस्त भारतिय समाज को और यहां की सक्ता को कि आज भारत मार्ट का यह अनावरण हुआ है यह अपने आपने बहुत ही एतिहासिक बिल्कुल भारत मार्ट जो आप कहते हैं आज भारत की बात हो रही है युए इमे और भारत माड की बात ना हो तो वह संब़वनिया राज का इंपॉर्टन कारेकरम था जहां प्रधानमंति के उसके बारे में आपने बताया राजी उन्हें जी जब प्रधानमंति आज वैश्विक सम्मेलन में जब शुष्शिशिकर सम् एकॉनमी होगा तो इशारा फोकस बड़ा साफ है कि भारत जो है ग्लोबल एकॉनमी का सेंटर है और अब भारत के साथ वैपारिक रिष्टे मजबूत करना सबकी जरूरत है सबके लिए विन-विन सिचुएशन है यह निश्ची ते देखिए भारत जी सापने कहा कि तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रही है और तीसरी जब अर्थव्यवस्था बड़ी अर्थव्यवस्था बनती है तो जो इससे जुड़ेगा उसे हैदा होगा उसे लाव होगा जो नहीं जुड़ेगा जो अपने तरह-तरह के बाधाय उत्पन करेगा उसे नुक्ष नहीं है अर्थ है अर्थ जरूरी है हम अहां हमारे जो बात होती अर्थ काम मौक्च सारी चीजे एक साथ मिलके चलती है एक जो इंटेग्रल हीमनीजम की हम बात करते हैं वो पूरा का पूरा इस दर्शन का परिचे प्रधानमंत्री ने दिया है एक सांस्कृतिक जो हमारी वि भी बात रहे थे किस तरह से विभी चेत्रों के देवी देवताओ चाये किरला से हो चाये उडाइसा के हो जग्रनाथ जी भी है लेकिन जवड venue जैनाथ जी कि मनने जाते हैं लेकिन हम सब कही सभी पूजा करते ही उनकी उस तरह शिव की उपासना पूरे भारत में होती है पुष्णू की उपासना भी पूरे भारत में होती है तो पूरी जो हमारी सम्रिध्धता है उसका उन्होंने वहां पर पर हमारे मंदिर के माध्यम से दिया जा रहा है प्रदान मंत्री जी की उपस्थिती इस सम्रिद्धता को एक एक नया आयाम दे रही है एक नई उचाई दे रही है और इसे पुरे के पुरे जो विश्व भर में इसके एक इसे अट्रैक्ट कहते हैं इसे पुरा आकरसित करने का एक बड़ा अच्छा प्रयास है अभी उन्हो से अभी जो जी ट्वेंटी का भी समारो हुआ था हमारा उसमें आप पाएंगे डिक्लेरेशन में चाहिए बाकी भी जब तयारियां हुई थी संस्कृती और आर्थिक इन दोनों में कहीं भी जो दुरियां नहीं है उनमें एक सम एक संबंध है और इस तरह से जिस तरह से हम आने वाले समय में मिलेगा लेकि जो अभी आपने बात की किस तरह से एक जो जियो एकनॉमिक्स की बात कर रहे है और जिस तरह से पूरे दुनिया को बता रहे है कि तीसरी विश्व विवस्ता है भारत एक शक्ति आर्थिक शक्ति उभर के आ रही है वह लोगों को मानना ही म इमिरेट्स के साथ हमारे बड़े अच्छे अभी तुरंद बता रहे थे चत्रवेदी जी कितने गहरें और किंकिल विश्यों पर हमारे संबंध प्रगाड़ होते जा रहे हैं साथ सिक्षा से लेकर वहां हमारे भारत का सबसे चौथा सबसे महत्वपुन इंवेस्टमेंट का है वो जो पन पने जा रहा है देस्टिनेशन वहां से धन मु mismos आएंगे जिशन से हमारा कई चेत्रों का विकास होगा और उससे वापस उन्हें पैदा होगा देखिए पेट्रोलियम प्रोडक्स आता है भारत में वहां से लेकिन हम भी पेट्रोलियम प्रोडक्स वापस उन्हें भेजते हैं उसी तरह से जो रॉब माटीरियल्स कई सारे जूइलरी के आते हैं अच्छा हमारे हां कार्ज करके वापस उनके जाते ह पूर्ट प्रोड़क्स हम उन्हें दे रहे हैं तो एक तरह से बड़ा ही एक इंडेट डिपेंडेंट्स का एक दूसरे पर हम काफी आस वहां उनके उपर एक दूसरे पर आस्रित होते जो जा रहे हैं और वही एक नई छवी एक नई दिशा होगी संस्क्राइब भावारे अर देखिए अब प्रधार मंत्री जब मैं दाहरन बताया करता हूं जो हमें हमाई सिखाया गया था कि बीश्वी सदी के उत्तरार्ध में पुर्व सुरू के दिनों में जब रविद्रनाः टैगोर गय थे जैपैन में तो वहां कि छात्रों ने उनकी बातों को नहीं सुना थ से लेकर सांस्कृतिक प्रमपरा बहुत संवरिद्ड है थी लेकिन इन दिया नहीं कहा कि एक जो राष्ट आपनी वेशिक कब्जे में है वह हमें क्या सिखाएगा आज का राष्ट जो आज का भारत है वह आर्थिक रूप से संपन है सांस्रितिक रूप से बादिक रूप स संपन तो वो पहले से ही था आर्थिक रुप से संपन राष्ट जब अपनी संस्कृति लेकर विश्व में जाएगा तो निश्चित ही विश्व को उसकी उसके उपर ध्यान देना होगा और हमारे जो प्रधान मंत्री है इन सब को बड़े ही समिस्रित बहुत ही सुंदर तरीक किस तरह से आइटू यूटू में भारत और युझाटेड़ अड़ाव एमिरेट्स और इज्राइल और अमेरिका सब साथ मिलकर काम परएं अब उसके फ्रांस भी एक दूसरे की तरह के इंडिया उनाइटेड़ अरव एमिरेट्स और फ्रांस काुशी तरह का एक समूष ब जो कहने सकते हैं जी उसमें भी हमारे साथ United Emirates मिलकर काम कर रहा है तो इन सारे चीजों में अब यह कह दे कि चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव को काउंटर करें ना करें हम उस पर ना ध्यान देते हुए भी positively एक सकरात्मक रूप से हम आगे बढ़ते हैं तो निश्चिती भारत एक नई दिशा परदान करवा है देश अपनी अपनी विदेश नीती और अपने अपने दोस्तों के साथ किस तरह से आगे बढ़ते हैं वो भी उस कुशल कूट नीती भारत की दिखाई देती है डॉक्टर साहित ने हमने बात की कि 35 साल जिस तरह से दो देशों के बीच के रिष्टों में एक रुकावट थी उसे खत्म किया प्रदान मंत्री ने 2015 से लेकर 2023 तक के जो संबंध रहे इसमें CEPA एक बड़ा पड़ाव रहा है इसके साथ साथ कई ऐसे मौके रहे जिसमें भारत UAE के साथ कई बड़े इनिशेटिव के साथ आगे बढ़ा है लेकिन क्या आप मानते हैं 2024 में जब प्रदान मंत्री का लाबूधा भी उतरे तो शुरुवात हुई 21 सदी की टेकनोलजी के इस दुनिया में उन्होंने उतरते ही UPI और जयवान के ट्रांजेक्शन के शाथ शुरू किया और जिस तरह से आप जिक्र कर रहे थे भारत मार्ट के शुरुवात यानि कि आने वाले समय में कई ऐसे नए शेत्र भी खुलेंगे दोनों देशों के बीच में तो क्या उन पर बातचीच चल रही है क्या और संभावना है दोनों देशों के सामने है भविश्य के लिए जी बड़ा ही बड़ा इस सटीक और रिलीवेट कोश्चन आपने किया है कि दोबई का जो फोकस है वो दिजितल एकोनोमी में यहां दोबई चैंबर ऑफ कॉमर्स एक सार्थ सरकारी संस्था है बेसिकली सरकारी संस्था ही कहा जा सकता है जो के पूरे इंडस्ट्री को इतने भी यहां पार इंटरप्राइसे होते हैं सभी उसके बाइजफॉल्ट मेंबर को तो जो इक ड्राइव होता है वो चैंबर ऑफ कोमर्स के फ्रू होता है उसमें डिजितल एकोनोमी को फोकस करके डिफरेंट चैंबर का यहां पर आगास किया गया है क्योंकि फिंटेक अनलोजी वन ओप दा लार्जेस्ट एजेंडा है तो परी 33 जी 33 एजेंडा के पर है उसी में जो सीपा एक्रिमेंट पिया गया है उसमें 2030 में 1 क्रिलियन यूएज डॉलर्स के एक्सपोर्ट इंपोर्ट का एक टार्गेट भारत ने रखा है यूएए के प्रति लेकिन ये जो हमारे रुपे का जो एक शुरुआ कल उद्गाचन किया गया है जो फिंटेक टेक्नलोजी का एक बड़ा बहुत बड़ा जबिलब्मेंट है और डॉलर्स की निरुभरता से थोड़ा सा अपनी अपनी करेंशी के प्रति आगे बढ़ना क्योंकि डॉलर्स और यूएज सब्सक्राइब करेंगे और जैसे हम लोगों का हम लोगों का मांगा है तो मैं चाकड़ एकाउंटेंटर इंडियन जैस्पोरा जो की डुबई है उसका उसका रेफरेंस यहां पर दे रहा हूं जी डॉक्टर साहित क्या इसने रोजगार के भी नए अफसर मुहिया कराएं हैं क्योंकि यह कहा जा रहा था कि CEPA के बाद जो तमाम नए एक शेत्र जुड़ेंगे और जिस तरह से सीमा शुल्क में जो कटौतियां होंगी कई ऐसे उत्पाद होंगे जिनको लेकर कई नए ने अमकानून तयार किये जाएंगे उसका एक बड़ा फाइदा दोनों ही देशों के आम लोगों को बहुत जादा मिलने वाला है जी बिल्कुल जब प्यापार बढ़ता है अभी यहां रिसेंटली लवग 90,000 नई कंपनियों का रेजिस्ट्रेशन हुआ है जिसमें से 40% रेजिस्ट्रेशन इंडियन कंपनी के हैं तो बहुत ही वह इंडियन से हो और इंडिया एक स्केल का मेंपावर को सप्लाई करने वाला सबसे बड़ा यहां का साजेदार है वह किसी भी चेक्र में हो आज आईटी की रिक्वायर में धर्टेर होती है इंग्लिश स्पीकिंग एक सबसे बड़ा एक हर्टल होता है तो यहां का एक प्लंबर भी एक अच्छे ग्रेजुएट यहां का प्लंबर भी अच्छा कम्यूनिकेशन कर देता है तो रोजगार के अवसर बहुत बढ़े हैं और टूरिसम का यहां पर इस बार दोवई में ही किवल 20 मिलियन लोग टूरिस्ट बन करके यहां दोवई में आये हैं और उनमें उनका 56 परसेंट रिशो भारत को जाता है तो यहां का आवागमन और यहां के जो नए बिजनिसमस को शुरूरात करें के ही है और उसमें एम्प्लॉइमेंट डेफिनिस्टी एक बहुत बड़ा सहयोगी भारत के लिए होगा वस्तोता देखा जाए तो लेवल की शॉर्टेज है आज यहां टैक्सेशन शुरूर हुआ है एकांटिंग एस्टेमिलिस होई है हमें क्वालिफाई चाचाड़ एकांटिंग की ज़रूरत होती है लेकिन वह उपलबता नहीं है इसी तरह से जो एक्सपर्ट क्लेरिकल जो डिजिटल एंवायरमेंट में एई आई वगेरा के एजूकेशन से जो इसकिल जाए ऐसे लोगों की यहां बहुत ज़रूरत है और वहां इसकेड़ सप्लाई में हैं वह इमेडियेटल एवी लेवल नहीं है और इसलिए यह रोज नए अवसर परदान करता है विवेडिताय परदान करता है इस बीच यह जो भारत मद्यपूर जो आर्थी गलियारे की बात हो रही है उसमें क्या और संभावनाएं आप देखते हैं और इसमें जो है कैसे इस गलियारे से जो है दोनों देशों की सम्रिद्धी और जो आप रहे हैं ओर बाकिया किसे बढ़ा रहा है दोनों देशों मैं में थी पख्षों को हम लोग बिशिज्बय करके फूकस कर रहे हैं पहला मुत्ता तो यह हैabile इन युई इअ फरोजक्त होते हैं और मीडिन इंदिया उनकी एकसेप्टन के मैं बहुत जादा और की Freiति की बात है वह अंगे देशों का जो नजदी की जो पड़ोसी देशें उनसे उतना प्रीमियम प्राइसिंग में नहीं हो पाता है इसलिए भारती उस्पादों को यदि वेल्यू एड़ करने के लिए यूई का प्रयोग किया जाए तो एक बहुत बड़ी संभावना यहां अपर प्रोड चार अंते की फ्लाइक में 80% कंजूमर ऑफ दवर्ड एंडिकेटर यहां से दोबई से या यूई से बिल्कुल डॉक्टर साहित कूटनी टिक व्यापारिक सामरिक संबंधों को अब सांस्क्रतिक संबंधों और ज्यादा मजबूत करने जा रहे हैं आपसे और थोड़ी ही देर में प्रधान वंत्री इस मंदर का उत्गाटन करेंगे